हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सात से नौ साल की बच्ची के लिए स्कर्ट, अंब्रेला स्कर्ट की कटिंग करना सीखेंगे। तो देखिए कटिंग किस तरह से करनी है।
तो बनाना काफ़ी आसान है। तो जो हमारी तैयार स्कर्ट होगी उसकी जो लंबाई होगी वो बाईस इंच होगी। तो ये मैंने इसको बनाने के लिए ये नेट का कपड़ा लिया है और इसमें ये मैं नीचे इसके अस्तर लगाऊंगी। ये प्लेन कपड़ा लिया है और जो Elastic की लंबाई है वो सत्रह इंच है। आप अपनी कमर की लंबाई लेकर, गोलाई लेकर के उससे तीन इंच Elastic कम रखिए नाप करके। और तो देखिए जो इस तरह से स्कर्ट जो बनेगी वो कुछ इस तरह से बनेगी। मैं आपको कागज़ पर कटिंग करके दिखाती हूँ। तो इस तरह से स्क्वायर शेप में कपड़ा ले लेंगे। बिल्कुल लंबाई और चौड़ाई इसकी बराबर होनी चाहिए। और फिर इस तरह से इसको डबल करेंगे, इसकी इस तरह से फोर्थ लेयर और फिर इसकी आठ लेयर में इसको कर लेंगे। देखिए ऐसे, और फिर ऊपर से हल्की सी गोलाई देंगे ऐसे, और नीचे इस तरह से राउंड शेप देंगे और फिर इस तरह से राउंड में कटिंग कर देंगे। और ये इस तरह से इसकी शेप आएगी एकदम गोलाई। और ऊपर की बेल्ट काट लेंगे जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा इस तरह से। ये भी मैं आपको बताऊंगी बेल्ट किस तरह, कितनी नाप की बनानी है। और इस तरह से तो ये कुछ इस तरह से आएगी। देखिए सेम इसी तरह से कपड़े की कटिंग करनी है। तो ये जो मेरा कपड़ा है इसकी जो लंबाई है वो तो पचास इंच है, जो चौड़ाई है वो पचपन इंच है। तो एक साइड से हम इसकी बेल्ट निक, निकालेंगे, वो जब हम गोलाई करेंगे वो तभी निकल आएगी। तो इस तरह से कपड़े को हम इस तरह से देखिए ऐसे डबल करेंगे। इस तरह से देखिए ये चार लेयर में है। पचास इंच इसकी लंबाई रखनी है और पचास इंच चौड़ाई। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकलेगा एक साइड को पाँच इंच, उसकी हम बेल्ट बनाएंगे। तो इस तरह से इसको डबल कर लेंगे ऐसे। देखिए अच्छे से इसको फैलाएंगे।
ऐसे देखिए एकदम इसकी सलवटें सारी निकाल लेंगे। फिर इसको इस तरह से करेंगे ट्रायंगल शेप में, आप देख सकते हो ये इस तरह से देखिए। तो ये इस तरह से, और देखिए ये एक्स्ट्रा कपड़ा हमारा ये बाहर आ गया है फाइव इंच, इधर देख सकते हो आप ऐसे यहाँ से ये इस तरह से देखिए ये आठ लेयर में हो गया कपड़ा। और एक्स्ट्रा हमने एक साइड को निकाल लिया है क्योंकि जो हमें स्कर्ट इसमें बनानी है वो बाईस इंच की स्कर्ट बनानी है। तैयार स्कर्ट जो होगी वो बाईस इंच की होगी। तो इस तरह से ऐसे देखिए इसको हम ट्रायंगल शेप में रखेंगे और फिर इस तरह से नीचे को ट्वेंटी फाइव पच्चीस इंच पर निशान लगाएंगे और इधर की साइड से भी पच्चीस इंच पर निशान लगाएंगे ऊपर से एकदम ऐसे देखिए। और यहीं से हम इस तरह से पच्चीस इंच पर इस तरह से निशान लगाएंगे ऐसे देखिए, और राउंड शेप देंगे ऐसे बना करके निशान लगाते जाएंगे पच्चीस इंच पर ऐसे देखिए। और इस तरह से राउंड शेप बना लेंगे। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है देखिए वो एक साइड को निकल आएगा। अच्छे से राउंड शेप देंगे ऐसे। फिर ऊपर की साइड से यहाँ पर देखिए हम साढ़े चार इंच पर निशान लगाएंगे। ये साढ़े चार इंच पर लगाना है ऐसे देखिए। और इस इसी तरह से साढ़े इंच पर गोलाई देते जाएंगे निशान लगाते हुए। तो ये इस तरह से हमारी गोलाई आ जाएगी, नीचे भी और ऊपर भी। अब देखिए यह जब हम नापेंगे तो ये साढ़े इस तरह देखिए ये साढ़े बीस इंच हो रहा है ऐसे देखिए। साढ़े बीस इंच पर निशान लगाएंगे, साढ़े बीस या इक्कीस इंच पर। तो ये यहाँ तक देखिए इस तरह से साढ़े बीस या इक्कीस इंच पर, क्योंकि आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई के लिए। और फिर इस तरह से जैसे हमने ये राउंड शेप दी थी उसी शेप में हम कटिंग कर लेंगे। आप चाहे कितनी छोटी या बड़ी बच्ची के लिए स्कर्ट बनाएं तो जो कपड़ा लेना है वो स्क्वायर शेप में ही लेना है, क्योंकि जो हम इस तरह की स्कर्ट बनाते हैं तो कपड़ा हम उसके लिए स्क्वायर शेप में ही लेते हैं।
अगर हम सर्किल वाली स्कर्ट बनाते हैं तो ये देखिए ये इस तरह से आगे से ये सर्किल निकल आया है इसमें से, जो ये हमने आगे से कटिंग किया था। तो ये देखिए कुछ ये शेप में ऐसे आएगी, देख सकते हो आप। एकदम बढ़िया सी हमारी स्कर्ट की कटिंग हो गई है, आप देख सकते हो। तो इसी तरह से हम इसको इसके अंदर लगाने के लिए अस्तर की कटिंग करेंगे। सेम ऐसे ही करनी है जैसे हमने स्कर्ट की कटिंग की थी। बस जैसे हमने इसमें कपड़ा लिया था, इसकी लंबाई हमने 25 इंच ली थी, तो आपको उसकी लंबाई दो इंच कम रखनी है। ऐसे देखिए मैंने कटिंग कर लिया है, पहले से ही कटिंग करके रखा था तो ये देखिए इस तरह से दो इंच ये छोटा रहेगा, अस्तर जो रहेगा वो दो इंच छोटा रहेगा, डेढ़ या दो इंच। तो अब इस तरह से हम बेल्ट की कटिंग कर लेंगे। तो बेल्ट की कटिंग किस तरह से करनी है, जो हमारा ये आगे से सर्किल निकला था, ये यहाँ से जो हमने ये सर्किल की कटिंग की थी, इसी से हम बेल्ट की नाप लेंगे। तो ये देखिए एक साइड हम निशान लगा लेंगे और फिर यहीं से हम इस तरह से इसको नापेंगे, ऐसे देखिए। तो उतनी ही हमें बेल्ट लेनी है इस पर लगाने के लिए। बेल्ट जो लेनी है, लंबाई तो होगी बेल्ट की इस तरह से देखिए इतनी, कितनी थर्टी इंच का ये हमारा सर्किल है। तो एक इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई के लिए, तो हम थर्टी वन इकतीस इंच लेंगे। तो चार इंच इस तरह से लंबाई होनी चाहिए, चौड़ाई सॉरी, और जो लंबाई होनी चाहिए वो होनी चाहिए इकतीस इंच। तो ये अंदर हम अस्तर लगाएंगे बेल्ट के भी, क्योंकि ऊपर ये नेट है, नहीं तो ये इसके अंदर अगर ऐसे ही लगाएंगे तो Elastic दिखाई देगी। तो इस तरह से दो एकदम सेम नाप की पट्टी लेंगे, एक तो अस्तर वाली पट्टी और एक ये नेट वाली पट्टी, इस तरह से बराबर चार इंच इसकी चौड़ाई होनी चाहिए और जो लंबाई है वो होनी चाहिए इकतीस इंच, थर्टी वन इंच इस तरह से। और फिर इसको चारों साइड से पर सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इस पट्टी पर चारों तरफ सिलाई कर ली है इसकी। और फिर इस तरह से स्कर्ट को लेंगे और इसके अंदर हम ये अस्तर डालेंगे, यहीं से ये अस्तर को डालेंगे इसके अंदर और फिर इसके चारों तरफ सिलाई कर लेंगे अंदर को डाल करके अस्तर को, और फिर इस तरह से सिलाई कर लेंगे। इस तरह की स्कर्ट को बनाना काफ़ी आसान होता है फ्रेंड्स।
इस तरह से सिलाई कर लेंगे।
तो इस तरह से देखिए मैंने इसकी चारों साइड सिलाई कर ली है अस्तर और फैब्रिक पर। और ये देखिए जो मैंने ये बेल्ट तैयार की थी, अब हम इसके ऊपर लगाएंगे। पर इसके, इस पर लगाने से पहले हम स्कर्ट में थोड़ा सा डिज़ाइन बनाएंगे। तो इस तरह से मैंने ये दो पट्टियाँ ली हैं, दस इंच लंबाई और इसकी चार इंच चौड़ाई है दोनों पट्टियों की। फिर इनको इस तरह से देखिए, जैसे मैं चौक से निशान लगा रही हूँ उसी शेप में हमें सिलाई करनी है। ऐसे देखिए ये तीन साइड सिलाई करनी है और एक साइड खुला रखना है। तो दोनों पर देखिए मैंने सिलाई कर ली है। देखिए आगे से तो चौड़ी है और पीछे से थोड़ी ये पतली है। तो इसी शेप में हम पट्टी बनाएंगे और फिर इसको राइट साइड दोनों पट्टियों को कर लेंगे, सीधी साइड कर लेंगे और अच्छे से इनके कॉर्नर निकाल लेंगे दोनों साइड के। ऐसे देखिए, और फिर इन पट्टियों पर हम प्रेस करेंगे और फिर प्रेस करने के बाद इस तरह से रखेंगे ऐसे देखिए, और फिर सिलाई कर लेंगे। और इस पर हम एक बटन लगाएंगे जो बाद में लगाएंगे, जब पट्टी को हम जोड़ लेंगे स्कर्ट से, स्कर्ट पर। तो इस तरह से देखिए ऐसे बीच में निशान लगाएंगे और इसके ऊपर ये पट्टी रखेंगे और फिर यहाँ पर हम एक पिन लगा लेंगे। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो फ्रेंड्स हमारे चैनल को नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एंड में लाइक और शेयर भी कर दीजिए। तो इस तरह से ये बेल्ट को रखेंगे, इस पर आधा इंच छोड़ करके सिलाई करेंगे। ये अस्तर पर रखना है ऐसे देखिए, और उल्टी साइड रखेंगे दोनों को, क्योंकि ये सीधी साइड पलट करके हम बेल्ट लगाएंगे तो ज़्यादा फिनिशिंग आती है। तो इस तरह से सिलाई कर लेंगे और इस बेल्ट को चारों साइड लगा लेंगे। अगर हम सर्किल से नाप करके बेल्ट की कटिंग करते हैं तो जो बेल्ट है वो एकदम परफेक्ट बनती है और एकदम ये पूरे उस पर आ जाएगी सर्किल पर। ऐसे देखिए, और फिर सिलाई कर लेंगे, बिल्कुल किनारे पर करनी है सिलाई। अगर आपको थोड़ी सी भी बेल्ट ऐसी लगे कि सॉरी बेल्ट नहीं स्कर्ट की बेल्ट से बड़ी है, तो हल्के से आप इसमें थोड़ी सी प्लेट भी डाल सकते हो अंदर की साइड, बहुत ही हल्के हल्के से। अगर आपको लगे कि स्कर्ट की जो गोलाई है वो थोड़ी ज़्यादा है और जो बेल्ट है वो थोड़ी कम है, तो आप हल्के हल्के सी प्लेट भी डाल सकते हो। और यहाँ से हम ये पिन निकाल लेंगे और सिलाई कर देंगे इन दोनों पट्टियों के ऊपर भी, जो ये डिजाइन सा बनाया है हमने स्कर्ट में।
तो ऐसे चारों साइड सिलाई कर लेंगे। इस तरह से हम बेल्ट को चारों साइड लगा लेंगे स्कर्ट की। और जहाँ से हमने यहाँ पर देखिए, जहाँ से हमने ये बेल्ट लगाना स्टार्ट किया था वहाँ पर इस तरह से सिलाई करेंगे। देखिए ये ऐसे हम यहाँ से इसको इस तरह से देखिए, पहले हम इन दोनों को जोड़ लेंगे जहाँ से हमने ये शुरू किया, और इस तरह से देखिए ऐसे, और यहाँ पर हम सिलाई कर लेंगे ऐसे देखिए। और सिलाई करने के बाद ये जो थोड़ा सा खुला हुआ पोर्शन है इस पर भी सिलाई कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने बेल्ट लगा ली है। अब करना क्या है, देखिए बेल्ट को इस तरफ, इस साइड इस तरह से हम सीधी साइड को हल्का सा मोड़ेंगे आगे से, और फिर इस तरह से मोड़ करके यहाँ पर ऐसे देखिए, और यहाँ इसके चारों साइड सिलाई करेंगे ऐसे देखिए, मोड़ेंगे और सिलाई करेंगे ऐसे हम इसकी ये बेल्ट को लगाएंगे। तो ये इस तरह से दो इंच की हमारी बेल्ट हो गई। और साढ़े बाईस सॉरी साढ़े बीस इंच का हमने ये स्कर्ट की कटिंग की थी। तो ये इस तरह से जो हमारी ये स्कर्ट बनेगी तो ये इसकी जो लंबाई होगी वो बाईस इंच हो, हो जाएगी। तो अब इस तरह से चारों साइड मोड़ करके सिलाई कर लेंगे ऐसे देखिए, ऐसे देखिए। और बच्चों के जो बच्चियां होती हैं उनके लड़कियों के इस तरह की स्कर्ट सुंदर भी लगती हैं सर्किल वाली, क्योंकि ये फुल घेर की होती है तो सुंदर लगती हैं। तो ये देखिए मैंने बेल्ट को लगा लिया है मैंने, और ये थोड़ा सा पोर्शन खुला हुआ रखा है, यहीं से हम ये इसमें Elastic को डालेंगे ऐसे देखिए, Elastic को पिन में डाल करके और इसमें हम डाल लेंगे इस तरह से। और यहाँ पर अच्छे से Elastic को फैला लेंगे और इस तरह से यहाँ पर दोनों को हम इस तरह से सिलाई कर लेंगे दोनों पर। यहाँ पर ऐसे दो तीन बार सिलाई करनी है। तो ये देखिए मैंने सिलाई कर ली है और अच्छे से फैला लेंगे। और जो खुला हुआ पोर्शन है जहाँ से हमने Elastic को डाला था उसको भी हम उस पर भी हम सिलाई कर लेंगे।
तो ये देखिए मैंने सिलाई कर ली है। अब करना क्या है, एक बटन लेना है और बटन को हम जो ये हमने दो पट्टियाँ लगाई थी यहाँ पर टाक देंगे, लगा देंगे बटन को। ऐसे देखिए मैंने बटन को लगा दिया है। अब करना क्या है, देखिए जो ये दोनों साइडें हैं हमारी, नीचे का जो घेर है उस पर भी सिलाई कर लेंगे। ऐसे देखिए अंदर को मोड़ेंगे और ऐसे सिलाई कर लेंगे इस पर भी और इस पर भी कर लेंगे। जो ये हमारा फैब्रिक है, नेट फैब्रिक जो है, बिल्कुल हल्का सा नीचे से मोड़ेंगे और चारों साइड जितना भी इसका फुल घेर है उस पर सिलाई कर देंगे ऐसे देखिए। और ऐसी ही सिलाई अस्तर पर करनी है, ऐसे मोड़ेंगे और सिलाई कर देंगे। क्योंकि ये नेट है, इस पर मैं पीको भी नहीं करा सकती। और अगर फैब्रिक हो आपका कपड़ा तो उस पर आप पीको कराइए तो और भी सुंदर ये लगेगा नीचे से। तो ऐसी ही सिलाई देखी मैंने अस्तर पर भी कर ली है और इस पर फैब्रिक नेट पर भी कर ली है। अब हम इसको देखिए राइट साइड करेंगे तो देखिए कितनी प्यारी और कितनी सुंदर ये हमारी स्कर्ट बनी है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स बाय।